सो नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर दोस्तों आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप Android Mobile यूज करते हैं और Android Mobile के अंदर आप टैलिग्राम यूज करते हैं और टैलिग्राम में आपको कुछी सारे से प्रॉलम आजाती है जब भी आप उसमे अपना नमबर डालर कर, code मॉँआने का ट्राइय करेंगे तो आपके सामने कुछी तरह से प्रॉलम आएगी जब भी आप logging करने का ट्राइय करेंगे नमबर डाल कर. टू मैनी टेंट्स, ब्लीज ट्राइगी लेटर जब भी आप number डाल कर लोग इन करेंगे तो यह problem आपको आएगी बार बार आपको यह problem आ रही है तो आपको अगर solution नहीं मिल रहा है तो आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कैसे इसको solve करना है तो इस वीडियो में एन तक बने रहेगा वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना चैनल को subscribe कर लेना इसके लिए आपको simple से काम कर लेने है सबसे पहले तो प्लेश्टोर पर आना है यहाँ पर telegram जो है आपका उसको search करना है telegram को यहाँ से update कर लेना है जहाँ पर open लिखा हुआ है यहाँ पर आपको update का option देखने को मिलेगा जहाँ पर update लिखा हूँ उसको यहाँ पर update कर ले होता गया है कई बार जब आप update नहीं करते हैं तो आपकी टेक्निकल इसो होने के विज़े से कई बार problem face करनी पढ़ती है तो इसलिए अपने टेलिग्राम को up to date रखें जैसे आप update कर लेंगे दन उसके बाद आपको back आना है बैक आने के बाद directly आपको आना है अपने mobile की setting में mobile की setting में आने के बाद आपको scroll करना है नीचे की तरफ और यहाँ पर apps देखने को मिलेगा apps पर क्लिक कर लेना है दन उसके बाद manage apps manage apps क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको आपके mobile की जितनी भी applications होंगी in build और जो आपने download करके रखे होंगी सभी apps को देखने को मिल जाएंगी तो यहाँ पर आपको telegram को search कर लेना है या तो आप scroll करके search कर सकते हैं या फिर आप उपर search bar में type करके search कर सकते हैं तो यहाँ पर हम उपर ही search कर लेते हैं telegram तो देख सकते हैं telegram आ चुका है telegram को यहाँ से open करते हैं open करने के बाद यहाँ पर option मिल जाता है storage का इस पर क्लिक करने के बाद नीचे option आ जाते है clear data, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर दो option आते हैं, सबसे बहले आपको clear catch करना है, और देखना है आपका काम बनता है नहीं, clear catch करने से नहीं बना, then उसके बाद manage space पर आए और clear all data कर दिजिए, देख सकते है clear catch, और नीचे, देख पाएंगे आप, यहाँ से clear catch कर देंगे इसका, यहाँ पर normal clear catch देखने को मिल रहा है, उपर three dot पर जैसे क्लिक करेंगे, तो clear local database है, इस पर आपको click कर देना है, clear local database पर, तो इसका clear all data भी हो जाएगा, then उसके बाद आपको back आजाना है, back आने के बाद आपको एक और का additional setting, additional setting पर आपको click कर लेना है, जैसे आप additional setting पर click करेंगे, उपर date and time देखने को मिल रहा है, date and time पर आपको click करना है, date and time पर click करने के बाद यहाँ पर आपको date and time मोबाइल की set कर लेनी है, अगर आपकी date and time सही नहीं होगी, तो आपको यह problem फेस करनी पड़ेगी, या तो इस पर ओके कर दिजिए जैसे ही आपकी प्रॉलम जो है वह सॉल्व हो जाएगी और फिर से आपको यह प्रॉलम देखने को नहीं मिलेगी गाईस तू गाईस आज की विदिए अच्छल लिए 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 लाइक करदेना चैनल को सब्सक्राइब करदेना मिल दे नेक्स वीड